परचय गौरव, अमल में पानी मिलाते समय सावधान रहो. पानी मिलते समय अमल को हिलाते रहो. ऐसा क्यों मैम? मैं इन्हें सीधे सीधे क्यों नहीं मिला सकता? ऐसा तो बहुत समय लगेगा. हाँ ये सच है कि इसमें समय लगेगा किन्तु तुम्हें इसे धीरे धीरे ही मिलाना चाहिए अन्यथा तुम जल सकते हो अरे हाँ मुझे पात्र गर्म लग रहा है ऐसा क्यों है माम बताती हूँ ऐसा अमल वक्षारक के मध्य अभिक्रिया के कारण है बच्चों इस पात में हम अमलों वक्षारकों के गुण धर्मों तथा लवणों के बारे में अध्यन करेंगे उद्देश इस पात के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे अमलों वक्षारकों के रासायनिक गुण धर्मों की व्याख्या करना अमलों वक्षारकों के सामान्य गुण धर्मों को पहचानना अमलों वक्षारकों की प्रबलता का वर्णन करना लवणों की व्याख्या करना अमलों वक्षारकों के रासायनिक गुण धर्म अमल वह तत्व है जो पानी में मिलाए जाने पर हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करता है और क्षारक वह तत्व है जो पानी में मिलाए जाने पर हाइड्रोकसाइड आयन उत्पन्न करता है अमल्वकशारक दोनों ही के रासायनिक गुण्धर्म भिन भिन होते हैं, आईए इनके गुण्धर्मों का अध्यन करते हैं। अमलों वकशारकों के रासायनिक गुण्धर्म कुछ इस प्रकार हैं। गंधिय सूचक मान लीजिये आपको चार रसायन दिये जाते हैं और अम्ल या क्षारक के रूप में उनकी पहचान करने को कहा जाता है आप कैसे पहचानेंगे? आईए पता लगाते हैं हमारे पास गंधिय सूचक है जो बताते हैं कि कोई तत्व विशेश गंध में परिवर्तन के कारण अम्ल या क्षारक है इनका प्रयोग प्रयोगशालाओं में गंधिय अनुमापन नामक प्रक्रियाद्वारा यह देखने के लिए किया जाता है कि कोई विलयन अम्ल है या क्षारक गंधिय सूचक इस सिध्धान्थ पर कारे करते हैं कि जब कोई अमल या क्षारक किसी तत्व में मिलाया जाता है तो उसकी गंध का पता नहीं लगाया जा सकता उदाहरणार्थ लाल पत्ता गोभी का रस इस द्रव का रंग नीला बेंगनी होता है परंतु जब यह अमलिय तत्वों के संपर्क में आता है तो लाल हो जाता है और जब क्षारक के संपर्क में आता है तो हरा या कभी-कभी पीला हो जाता है क्या आप जानते हैं? आप जितने भी द्रव देखते हैं, उनमें से लगभग प्रत्येक में या तो अमलिय गुण होते हैं या फिर क्षारिय. जल यानी H2O अमलवा क्षारक दोनों हो सकता है. इसे कुछ अभिक्रियाओं में अमल माना जा सकता है. जबकि अन्य में क्षारक, जल अमल या क्षारक बनाने के लिए स्वयम के साथ भी अभिक्रियाओं कर सकता है. अमलों वा क्षारकों की अभिक्रियाओं. आईए, वापस वहीं चलते हैं जहां गौरव को मिक्सिंग भीकर गर्म लगा था. जब अमल को क्षारक के साथ मिलाया जाता है, तो वह ताप उत्पन करता है. इसके कारण मिश्रण आस्फलित होकर बाहर आ सकता है. इससे आप जल सकते हैं. साथ ही अत्यधिक स्थानियताप के कारण काच का पात्र तूट भी सकता है. अतह अमलों वक्षारकों के साथ कारे करते समय हमें सावधान रहना चाहिए. आईए अब अमलों वक्षारकों की धातूओं, धात्विक कार्बोनेटों वधात्विक हाइड्रोजन कार्बोनेटों के साथ परस पर विभिन अभिक्रियाओं पर विचार करते हैं. धातूओं के साथ अभिक्रिया. हाइडरोजन के उपर सभी धातुएं तनु अमलों के साथ उनके संगत लवण बनाने वा हाइडरोजन को मुक्त करने की प्रतिक्रिया शीलता श्रिंखला में अभिक्रिया करती हैं पोटाशियम, सोडियम वगैल्शियम जैसी सक्रिय धातुएं भी इसी प्रकार अभिक्रिया करती हैं, किन्तु अमलों के साथ मिलाए जाने पर विस्फोट कर देती हैं। धातु कार्बोनेटों वधातु हाइड्रोजन कार्बोनेटों के साथ अभिक्रिया। अमल धातू कार्बोनेटों वधातू हाइडरोजन कार्बोनेटों के साथ उनके संगत लवण जल्व कार्बन डायोकसाइड बनाने के लिए अभिक्रिया करते हैं परस पर अभिक्रिया अमल वक्षारक एक दूसरे के रासाइनिक विलोम है इनकी परस पर अभिक्रिया एक दूसरे के प्रभाव को शून्य क्रित कर देती है। इसे उदासीनता अभिक्रिया कहते हैं। इस अभिक्रिया में किसी अमल को क्षारक के साथ मिलाया जाता है और ऐसा करने से जल का एक अणू तथा विशिष्ट लवन बनता है। धात्विक व अधात्विक ओक्साइड की अभिक्रिया एं। धात्विक ओक्साइड की अमलों के साथ अभिक्रिया। अभिक्रिया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की कार्बन डायोक्साइड के साथ अभिक्रिया लवण तथा जल उत्पन करती है। ये अभिक्रिया क्षारकों वा अमलों के मध्य होने वाली अभिक्रिया के समान है। इससे सिद्ध होता है कि अधात्विक ओक्साइडों की प्रकृती अमलिय होती है. क्या आप जानते हैं? जब अमल वक्षारक परस पर अभिक्रिया करते हैं तो वे जल उत्पन करते हैं. अमल H प्लस आयन उत्सरजित करता है तथा क्षारक OH माइनस आयन के साथ उसका संयोजन करके उसे ग्रहन करता है. यही कारण है कि अमल को प्रोटॉन दाता तथा क्षारक को प्रोटॉन स्वीकारक कहा जाता है जल के साथ अभिक्रिया जब अमलों को किसी जलिय विलेन में मिलाया जाता है तो वे आयन उत्पन करते हैं किसी अमल याक्षारक को जल में मिलाते समय आपको ये याद रखना चाहिए कि यह एक उश्मक्षेपी प्रक्रिया है. सांद्र अमल में जल मिलाते समय ध्यान रखिए कि उत्पन्न ताप मिश्रन को आस्फलित कर सकता है जिससे आप जल भी सकते हैं. अत्यधिक स्थानिय ताप के कारण काच का पात्र तूट भी सकता है. जब आप किसी अमल याक्षारक को पानी में मिलाते हैं तो प्रती इकाई आयतन के हिसाब से आयनों की सांद्रता घट जाती है. इस प्रक्रिया को तनुकरण कहते हैं और आपको तनु अमल या क्षारक प्राप्त होता है किसी विलियन में उपस्थित आयनों की मात्रा जानने के लिए अथ्वा किसी अमल या क्षारक की प्रबलता का पता लगाने के लिए आपको एक सार्व भौमिक सूचक का प्रयोग करना पड़ेगा सार्व भौमिक सूचक अनेक सूचकों का मिश्रण होता है यह किसी विलेयन में हाइडरोजन की विभिन सांद्रताओं को विभिन रंगों में प्रदर्शित करता है एक pH पैमाना वो पैमाना होता है जिसके प्रयोग से हम किसी विलेयन में हाइड्रोजन आयन की सांधरता को माप सकते हैं आप pH को 0 से माप सकते हैं जो की अत्यंत क्षारियता का प्रतिनिधित्व करते हुए 14 तक अति अमलता प्रदर्शित करता है उदासीन तत्वों के pH का मान साथ होता है क्या आप जानते हैं? सभी अमलों के गुण धर्म समान होते हैं आप जानते हैं कि धातूओं के साथ अमलों की अभिक्रिया कराय जाने पर hydrogen gas उत्सरजित होती है इससे सिद्ध होता है कि hydrogen सभी अमलों में विद्यमान है तथा पी आपको ये पता लगाना होगा कि क्या हाइड्रोजन रखने वाले सभी तत्वों में अमलिय गुण धर्म पाए जाते हैं दैनिक जीवन में pH का महत्व आईए अपने दैनिक जीवन के कुछ ऐसे उदाहरणों को देखते हैं जहां pH एक महत्वपून भूमे का निभाता है म्रिदा या म्रिदा अभिक्रिया का pH म्रिदा की अमलता अत्वा खारापन बताता है इसे pH इकाईयों में मापा जाता है इसे hydrogen ion सांद्रता के रिनात्मक लगुगणक के रूप में परिभाशित किया जाता है म्रिदा में hydrogen ion की मात्रा में व्रिद्धी के साथ म्रिदा का pH भी बढ़ जाता है और म्रिदा की अमलता में व्रिद्धी कर देता है मृदा के pH को मृदा की मुख्यचर राशी माना जाता है, क्यूंकि यह कई रासायनिक अभिक्रियाओं पर नियंत्रण रखता है. यह पोशक तत्वों के रासायनिक रूपों पर नियंत्रण करके, पौधों में पोशक तत्वों की उपलब्धता को विशेश रूप से प्रभ बिना भोजन पचाने में सहायता करता है। जब उदर अत्यधिक अम्ल उत्पन्न करने लगता है तो यह अपच हो जाता है तथा उदर में दर्दव जलन होने लगती है। इस दर्द से छुटकारा पाने का उपाय क्षारकों का प्रयोग है जिन्हें प्रत्यम्ल कहते हैं, जो की अत्रिक्त अम्ल को उदासीन कर देते हैं। pH परिवर्तन के कारण दंतक्षय। दंतक्षय का कारण है दंतवल्ख का संग्शारण। कैल्शियूम फॉस्फेट से निर्मित दंतवल्ख हमारे शरीर का कठोर तंपदार्थ हैं। यह जल में विलेय नहीं हैं। किन्तु मु हमारे मुख में उपस्थित बैक्टीरिया भोजन के बाद मुख में बची अवशिष्ट शरकरा तथा खाद्य पदार्थों का निम्नी करण करके अम्ल उत्पन करते हैं। इसे रोकने के लिए भोजन के पश्चात हर बार मुह साफ कीजिए। साथ ही क्षारिय टूथपेस इस्टों का प्रयोग करने से अतरिक्त अम्ल उदासीन होता है तथा दन तक्षय रुख जाता है। क्या आप जानते हैं? पशु वपधे आत्म रक्षा में अम्ल उत्प सर्जित करते हैं। उदाहरणार्थ मधुमक्खी का डंक, चीटी का डंक या बिच्छु पधे के काटे ये पधों वपशुओं को प्रकृती द्वारा प्रदत्त आत्म रक्षा यंत्र रचनाएं लवण परिवार लवण अमलों वक्षारकों के मध्य अभिक्रिया से निर्मित होते हैं। जब अमल का H प्लस आयन धातू या अमोनियम के आयन से बदला जाता है, तब लवण बनते हैं। एक जैसे रिनात्मक या धनात्मक मूलक एक ही परिवार के कहलाते हैं। उदाहरणार्थ NaCl वण Na2SO4 सोडियम लवणों के परिवार से हैं। इसी प्रकार NaCl वण KCl क्लोराइड लवणों के परिवार से हैं। लवणों का pH यहां लवणों का pH दिया गया है। एक प्रबल अमल वण प्रबल क्षारक साथ pH के मान का होता है। एक प्रबल अमल वण एक दुरबल क्षारक साथ से कम pH के मान का होता है। सामान्य लवणों से मिलने वाले रसायन। लवणों से प्राप्त होने वाले कुछ रसायन निम्न लिखित हैं। सामान्य नमक जिसका रसायनिक नाम सोडियम क्लोराइड है, एक आयनिय योगिक है और इसका सूत्र NACL है। इसी के कारण समुद्र का जल खारा होता है। खाद्य नमक का मुख्य अव्यव होने के नाते, यह एक मसाले वखाद्य परिक्षक के तौर पर सामान्य तह प्रयोग में लाया जाता है। सोडियम हाइड्रोकसाइड सामान्यतह कास्टिक सोडे के नाम से पहचाने जाने वाले सोडियम हाइड्रोकसाइड का आणविक सूत्र N-A-O-H है यह एक उच्च प्रदाहक धात्विक शारक है जोकी त्रनशयया, पपड़ी, दाने तथा पचास प्रतिशत संत्रिप्त विलेन के रूप में पाया जाता है यह जल इथनॉल व मीथनॉल में विलेय है इसका प्रयोग एक प्रबल रासायनिक शारक के रूप में लुगदी, वकागज, कपड़ा, पेजल, साबुन तथा डिटर्जंट बनाने में तथा एक ड्रेन क्लीनर के रूप में किया जाता है विरंजक चून विरंजक चून जिसका रासायनिक नाम कैल्शियम हाइपोक्लोराइट तथा सूत्र CACLO2 है एक रासायनिक योगिक है मुख्य रूप से इसका प्रयोग जल शोधन हेतु तथा एक विरंजन कारक के रूप में किया जाता है यह एक सपेक्षिक रूप से स्थिर रसायन है और इसमें सोडियम हाइपोक्लोराइट की अपेक्षा क्लोरीन अधिक पाई जाती है खावन सोडा खावन सोडा के नाम से प्रसिध सोडियम बाइकार्बोनेट तथा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट एक रसाइनिक योगिक है जिसका एन एच सी ओत्री है यह एक श्वेथ ठोस है जोकि क्रिस्टलिय है किन्तु एक महीन चूर्ण जैसा दिखाई देता है इसका स्वाद आलकानमकीन आलकलाइन होता है धावन सोडा धावन सोडा या सोडा भस्म के नाम से प्रसिद्ध सोडियम कार्बोनेट जिसका रसाइनिक सूत्र Na2CO3 है एक सोडियम लवन है इसे वाटर सौफनर के तौर में प्रयोग में लाय जाने के कारण घर घर जाना जाता है यह विभिन पौधों की भस्म से निशकरशित किया जा सकता है यह लवन वचूना पत्थर से बड़ी मात्रा में संक्शलेशन द्वारा प्राप्त किया जाता है क्या आप जानते हैं? क्रिस्टली करण का जल वो जल है जो क्रिस्टलों में पाया जाता है यह क्रिस्टल्य गुण धर्मों के संभरन में आवश्यक है किन्तु पर्याप्त ऊश्मा द्वारा हटाय जाने में समर्थ है यह किसी दिये गए तापमान पर निश्चित लवणों द्वारा छोड़े गए जल का कुल भार होता है सारांच आईए, हमने जो कुछ सीखा है उसे संगशेप में दोहराएं अमल वो पदार्थ है जो जल में मिलाए जाने पर हाइड्रोजन आयन उत्पन करता है जबकी क्षारक वो पदार्थ है जो जल में मिलाए जाने पर हाइड्रोकसाइड आयन उत्पन करता है गंधिय सूचक पदार्थ विशेश की गंध में परिवर्तन के द्वारा ये बताते हैं कि वह पदार्थ अमल है या क्षारक आप जो भी द्रव देखते हैं उसमें या तो अमली अलक्षण होंगे या फिर क्षारकिय हाइट्रोजन से उपर सभी धातुएं अपने अपने लवण बनाने वह हाइट्रोजन को मुक्त करने के लिए अभिक्रिया शीलता श्रिंखला में तनू अमलों के साथ प्रतिक्रिया करती हैं अमल कार्बोनेटों वह हाइट्रोजन कार्बोनेटों के साथ उनके लवण, जल वह कार्बन डायोक्साइड बनाने के लिए प्रतिक्रिया करते हैं अमल वक्षारक एक दूसरे के रासाइनिक विलोम हैं अमलों को जब जलिय विलियन में मिलाया जाता है तो वे आयन उत्पन्न करते हैं pH scale किसी मिश्रण में hydrogen ion सांद्रता मापने का पैमाना है लवन अमलों वक्षारकों के मध्य अभिक्रिया के कारण उत्पन्न होते है